नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org www.naysubah.org Assalamualaikum नई सुभा के Independent Living Program के Audio Learning Tutorials के साथ मैं हूँ शायान आज हम बनाना सीखेंगे दम कीमा दम कीमा बनाने के लिए जिन अज़्जा की हमें ज़रूरत है उसमें शामिल है Oil एक कप गाय का कीमा तीन पाउ 10 हरी मिर्चे छोटी वाली एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ लेसन का पेस्ट वन टेबल स्पून अदरग का पेस्ट वन टेबल स्पून कच्री पाउडर वन टेबल स्पून शान का दम कीमा एक साशे धनिया एक गड़ी बारीक कटा हुआ अद्रग चार इंच का टुकड़ा जूलियन कट हुआ हुआ कोईला एक अदद दही एक पाउ पानी दो ग्लास तरकीब कीमे को अच्छे तरीके से धो लें एक पतीले में ओयल डालके प्यास को गोल्डन फ्राई कर लें उसके बाद उसमें वन टेबल स्पून लसन एड़ करें और लसन को फ्राई करें लसन फ्राई होने के बाद उसमें कीमा एड़ करें और कीमे को भी फ्राई कर लें साथ ही अद्रग और मिर्चों का पेस्ट एड़ करें और उसमें 2 ग्लास पानी शामिल करके अच्छे तरीके से पकाएं उसके बाद 1 टेबल स्पून कच्री पाउडर और शान का साशे एड़ करके मसाले को भून लें जब मसाला भून जाए उसके बाद इसमें दही शामिल करें और तब तक पकाएं जब तक तरी उपर ना आ जाए दूसरे चूले पे कोहले को धहका लें धहके हुए कोहले को एक प्याली में डालके पतीले में रखें और उपर से वन टी स्पून ओयल डालके धकन को अच्छे तरीके से धक दें पांच मिनिट के लिए इसको कोहले का दम दें उसके बाद धनिया और अद्रग छिड़क कर सर्फ करें आपका दम कीमा तयार है ये तो थी हमारी आज की रेसिपी अब आपसे अगली रेसिपी में मुलकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज अब पांच में मुलकात होगी